हेलो दोस्तों, आप सभी को जय मसीह की। आज एक खास ऑफर मैं लेकर के आया हूं आपके लिए। अगर आपने पवित्र बाइबल के छाछठ किताबों के अंदर से एक भी आयत प्रभु यीशु मसीह के गुप्त आगमन, जो कि महाक्लेश के पहले होने वाला है, अगर स्पष्ट शब्दों में आप आयत देते हैं तो आपको मिलेगा इनाम। और वो इनाम छोटा नहीं होगा, वो इनाम होगा बीस हजार रुपए। बीस हजार रुपए इंस्टेंटली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा Bible Guruji की ओर से। बिल्कुल सही सुना आपने, जी हाँ, पवित्र बाइबल के अंदर छाछठ किताबों के अंदर out of 66 book any verse, कोई भी वाक्य जो ये कहता हो कि प्रभु यीशु मसीह का आगमन महाक्लेश के पहले होने वाला है, अगर आपने इस बात को सटीक आयत के जरिए से बाइबल में से कहीं से भी आपने प्रकट कर दिया या दिखा दिया तो आप बन जाओगे विनर। और यही नहीं, आप एक भटके हुए व्यक्ति को सही रास्ते पर लेकर के आ जाओगे, क्योंकि अगर पवित्र बाइबल में से कोई भी एक आयत आपने दिखा दिया तो वो भटका हुआ आदमी मैं रहूंगा और मैं अपने आप को इंस्टेंटली सही कर लूंगा, क्योंकि बीस हजार रुपये के नुकसान पर अपनी जिंदगी को सही रास्तों पर लेकर के आना बहुत बड़ा फायदे का सौदा होता है। तो मैं ये विश्वास करता हूं कि अगर मैं गलत हूं तो मेरे दोस्त मुझे सही करेंगे। तो दोस्तों, मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप मुझे बचाइए और मुझे इस गलती से आप बाहर निकालिए, क्योंकि मैंने बहुत सारे कमेंटों को देखा है अपने वीडियोस में, जिन्होंने कहा है कि आप गलत हो, आपको बाइबल नहीं पता है, सही से आप व्याख्या नहीं करते हो, दुनिया भर की बातें मैंने पढ़ा है। और मैंने उनको सिर्फ जवाब यही दिया है कि दिल, यानी कि दिल का जवाब दिया है मैंने, क्योंकि मैं उनसे मोहब्बत करता हूं, मुझे उनसे झगड़ा नहीं करना है और ना ही मुझे उनको कोसना है। वे सब मेरे मित्र हैं, मेरे भाई हैं, मेरे बहन हैं। तो इसलिए अब आपको जो है मुझे बचाना है, और अगर आप मुझे बचाओगे thank you के रूप में, मतलब thank you के रूप में, दिली दिली thank you के रूप में, दिली धन्यवाद के रूप में मैं आपको बीस हजार रुपए आपके अकाउंट में ट्रांसफर करूंगा। हाँ, ये बहुत कम है, लेकिन कम हो तो भी जो है मेरे लिए बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैं ये ऑफर रख रहा हूं आपके लिए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि बेहद जल्दी अभी से ही आप बाइबल के आयत को ढूंढना शुरू कर देंगे और ढूंढ करके एक हफ्ते के अंदर मुझे आप उस आयत को दिखाएंगे। तो एक हफ्ते का अल्टीमेटम आपके पास है, सात दिन का, अभी आज से सात दिन का अल्टीमेटम, यानी कि आज जो है 31 अक्टूबर है, 31 अक्टूबर है 2023 चल रहा है ये साल। तो आज से जो है सात दिन के अल्टीमेटम के अंदर अगर आपने बाइबल के अंदर से कहीं से भी, उत्पत्ति की पुस्तक से लेकर के प्रकाशित वाक्य की पुस्तक तक कहीं से भी सिर्फ एक आयत, दो नहीं मेरे भाइयों, सिर्फ एक ही आयत चाहिए मुझे जो ये कहता हो कि यीशु मसीह का आगमन महाक्लेश के पहले होने वाला है। ओके, तो देखिए मैंने ऐसा ऑफर क्यों रखा? ऐसा ऑफर इसलिए रखा क्योंकि मैं पिछले 25 साल से बाइबल को पढ़ रहा हूं, अध्ययन कर रहा हूं, और इस 25 साल के अंदर मैंने एक भी आयत को नहीं पाया। और अगर इस 25 साल के अंदर मुझसे गलती हुई है तो मैं अपनी गलती को सुधारना चाहूंगा। खासतौर से मेरी जिंदगी में आंख खुला, कई बार ऐसा होता है कि आंख खुलने का वक्त परमेश्वर की ओर से ठहराया जाता है। कुछ लोगों की आंखें ऐसी खुलती है जिसमें वो वो देखते हैं जो शैतान उनको दिखाना चाहता है। जैसे कि अदन की वाटिका में जब आदम ने पाप किया तब उसकी आंख खुल गई, और जब आंख खुल गई तो उसने देखा, शर्म को देखा, उसने देखा परमेश्वर उसको खत्म करने के लिए आ रहा है, तो डर उसके अंदर आ गया। तो जो प्रभु नहीं चाहता है उसको देखने के लिए उसकी आंखें शैतान के द्वारा खोल दिया गया था। तो उसी प्रकार से बहुत लोग जब बाइबल पढ़ते हैं तो उनकी आंखें खुल जाती है उस बातों को देखने के लिए जो बाइबल नहीं कह रहा है, जो परमेश्वर की आत्मा ने सोचा ही नहीं है, लिखा ही नहीं है, उस बातों को देखने के लिए खुल जाता है। और यकीन जानिए शैतान जो है झूठ का बाप भी है, और वो झूठ बनाने में इतना माहिर है कि सुनने वाला आदमी ये सोचेगा दुनिया का सबसे बड़ा सत्य यही बोल रहा है। उसी को तो बोलते हैं ना भरमाना, क्योंकि भरमाए जाने में अगर भरमाया जा रहा है मालूम पड़ जाए तो भरमाने का सस्पेंस जो होता है खत्म हो जाएगा। तो इसलिए भरमाए जाने के समय पर जो भरमाया जा रहा हो उसे एक भी बार मालूम नहीं पड़ता है कि वो भरमाया जा रहा है। तो मेरे भाइयों, मेरे बहनों, मेरे मित्रों, मुझे आपसे कहना है कि कहीं आप भरमा तो नहीं दिए गए हो। देखिए बाइबल में मेरी आंखें खुली बाइबल की बातों को देखने के लिए, बल्कि मेरी भी आंखें आप ही की तरह जो है उन बातों को देखने के लिए खोला गया था जो संस्थाएं कहती है, जो बहुत सारे प्रचारक कहते हैं। और मैं बाइबल को नहीं बल्कि उनकी बातों को देख रहा था। उनकी बातों को देख करके मैं बाइबल की बातों को स्क्रूटनाइज कर रहा था, बल्कि बाइबल की बातों से उनकी बातों को मैं स्क्रूटनाइज नहीं कर रहा था, बल्कि उनकी बातों के आधार पर मैं बाइबल के आयतों को स्क्रूटनाइज कर रहा था। तो परिणाम क्या हुआ? मेरे लिए बाइबल में बात हो या ना हो, लेकिन हाँ प्रचारक कह रहे हैं, कलीसिया कह रही है, जो well known so called preacher है, प्रॉफिट्स है, वो ये बात कह रहे हैं, तो फिर मुझे और कुछ जानने की जरूरत नहीं है। लेकिन मेरी जिंदगी में परमेश्वर की बुलाहट हुई और मैं सेवा के लिए निकला मैं, और पिछले 21 साल से मैं प्रभु की सेवा में मैं हूं मैं, और इस 21 साल की सेवा के अंदर आ, मैंने बहुत सारे प्रचार किए हैं।
और आप यकीन नहीं जानेंगे कि मैं अंतिम समय के सिद्धांत को बोलने और पढ़ाने में बहुत ही ज्यादा अपने आप को भाग्यशाली मानता था और मैं ये पढ़ाता था कि यीशु मसीह बस आने ही वाले हैं, गुप्त आगमन होने वाला है, सात साल महाक्लेश होगा और उस क्लेश के समय में यहूदियों को मन फिराव दिया जाएगा। प्रभु यीशु अपने डंडे से पीटेगा यहूदियों को और वे मन फिराएंगे और महाक्लेश जो है यहूदियों को सही करने के लिए है। लेकिन उसके पहले, यानी कि महाक्लेश शुरू होने के पहले यीशु मसीह गुप्त रूप से बिजली का समान आएगा और कोई देख नहीं पाएगा, कोई जान नहीं पाएगा। सिर्फ कलीसिया ही है जो तुरही की आवाज सुनेगी और पलक झपकते ही बदल जाएगी और बादलों पर उठा ली जाएगी। यीशु मसीह के साथ में वो पहुंचेंगे स्वर्ग में, वहां पर आनंद ही आनंद होगा और सात साल तक वहां पर वो रहेंगे। लेकिन वो सात साल इस जमीन पर महाक्लेश का दस्तक होता रहेगा और लोग मारे जाएंगे, भागते फिरेंगे और तूफान, अकाल, युद्ध, महामारी, ये सारी की सारी बातें पृथ्वी पर होता रहेगा। ये पढ़ाने में मैं इतना निपुण था कि जब मैं इसको पढ़ाता था तो लोगों के रोए खड़े हो जाते थे, क्योंकि मैं इस बातों को इस हिसाब से बोलता था कि सुनने वाले के धड़कन तेज हो जाती थी। तो उतनी ज्यादा निपुणता जो है इस बातों को बताने में मेरे पास था। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि मैंने ये सोचा कि चलो अब मैं जो पढ़ा रहा हूं, मैं सिखा रहा हूं, मैं अब उसको सटीक आयतों के द्वारा प्रचार करूंगा, क्योंकि मेरी हर एक बातों के पीछे आयतों का सपोर्ट होना बहुत जरूरी है। तो मैंने बाइबल के अंदर छानना शुरू कर दिया कि मैं जिस बात को प्रचार कर रहा हूं उसके बारे में सटीक आयत है या नहीं है। सटीक आयत का मतलब, अगर बाइबल ने कहा है कि यीशु मसीह का आगमन महाक्लेश के पहले होने वाला है, तो वो आयत कहां पर है, किस जगह पर वो आयत है। मैं उसको ढूंढने लगा और ढूंढते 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 महीने बीत गए और मुझे वो आयत नहीं मिला। लेकिन इसी दरमियान मुझे वे, वे आयतें मिले जो ये कहती है कि यीशु मसीह का आगमन क्लेश के पहले नहीं होने वाला है। और मैं चौंक गया, मैं सन्न हो गया। आप यकीन जानेंगे मेरी आत्मिक जिंदगी में सन्नाटा छा गया। क्यों? क्योंकि मुझे एक भी आयत नहीं मिला जो ये कहता हो कि यीशु मसीह का आगमन महाक्लेश के पहले होने वाला है। ध्यान दीजिए, दुनिया में पेंतेकुस्ती लोगों की बहुत बड़ी आबादी ये विश्वास करती है, ये पढ़ाती है कि यीशु गुप्त रूप से महाक्लेश के पहले आने वाला है। लेकिन जब वो इस बात को पढ़ाते हैं तो अफसोस की बात यहां पर यह है कि उसके रेफरेंस के लिए एक भी आयत वो नहीं दे पाते हैं। तो इतनी बड़ी बुनियादी बात, इतनी बड़ी धन्य आशा जिसके लिए सारे मसीही इंतजार कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं, महाक्लेश से बच के बाहर निकलने के लिए उम्मीद लगाए बैठे हुए हैं, यह सोच करके कि बाइबल ऐसा कहता है, उस बात को सपोर्ट करने के लिए बाइबल में एक भी आयत नहीं है। ये कैसी कैसी विडंबना भरी बात है, ये कैसी अफसोस की बात है कि दुनिया की सबसे बड़ी सबसे बड़ी घटना रैप्चर जब होगा तो उस रैप्चर के स्थितिकरण के लिए, उस रैप्चर को बताने के लिए कि महाक्लेश के पहले वो होने वाला है, बाइबल में एक भी आयत नहीं बताया जा रहा है। तो दाल में कुछ काला लगा मुझे। यकीन जानिए, जब मैंने उसको परखना शुरू किया तब मुझे यह दिखाई पड़ा कि दाल में कुछ नहीं, दाल में काला नहीं बल्कि पूरी दाल ही काली है। और तब मैं प्रभु को धन्यवाद किया, क्योंकि उस समय मेरा चरवाहा और मेरा अगुवाई करने वाला कोई प्रचारक नहीं, कोई संस्था नहीं, बल्कि पवित्र आत्मा और प्रभु यीशु हो गया। और मैंने अपने आप को डेडिकेट किया, समर्पित किया कि अब मैं किसी कथा कहानी पर नहीं, बल्कि मैं प्रभु की बातों को आंखों से देख करके, अपने कान से सुन करके, आत्मा में परख करके मैं विश्वास करूंगा। और जब मैंने विश्वास किया तो मेरी जिंदगी में आजादी हुआ। तुम सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। तो मेरे मित्रों, मेरे दोस्तों, मैं ये मैं भी यही चाहता हूं कि आपको अब मालूम पड़े कि बाइबल में एक भी आयत नहीं है जो ये कहता हो कि यीशु मसीह का आगमन महाक्लेश के पहले होने वाला है। लेकिन अभी मैं आपको वो आयत दूंगा जो ये कहता है कि प्रभु यीशु का आगमन क्लेश के पहले नहीं होगा। सबसे पहला है मत्ती 24 अध्याय उसका 29 से लेकर के है। मैं उस आयत को पढ़ूंगा। यहां पर प्रभु यीशु कहते हैं, यहां पर उन दिनों के क्लेश के बाद तुरंत सूर्य अंधेरा हो जाएगा और चांद का प्रकाश जाता रहेगा और तारे आकाश से गिर पड़ेंगे और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी। तब मनुष्य के पुत्र का चिन्ह आकाश में दिखाई देगा और तब पृथ्वी के सब कुलों के लोग छाती पीटेंगे और मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्थ्य और ऐश्वर्य के साथ आकाश के बादलों पर आते देखेंगे और वह तुरही के बड़े शब्द के साथ अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा और वे आकाश के इस छोर से उस छोर तक चारों दिशाओं से उसके चुने हुओं को इकट्ठा करेंगे। ये आयत गोल्डन आयत है, इसको नोट करिएगा, अंडरलाइन करिएगा, क्योंकि ये आयत आपकी जिंदगी को बदलने वाला है अगर आप ये विश्वास करने वाले हो कि यीशु महाक्लेश के पहले आने वाला है। देखिए यहाँ यीशु क्या कहते हैं, यीशु कहते हैं उन दिनों के क्लेश के तुरंत बाद। तो उन दिनों के क्लेश के तुरंत बाद, तो क्लेश के तुरंत बाद ये कौन सा क्लेश है? ये महाक्लेश है, ये महाक्लेश है जो घटने वाला है पृथ्वी पर। तो उस क्लेश के बाद, देखिए बाद लिख के रखा है, पहले नहीं लिख के रखा है, उस क्लेश के बाद लिख के रखा है। तो यीशु मसीह का आगमन कब होने वाला है? उन दिनों के क्लेश के बाद, जब सूर्य अंधेरा हो जाएगा, चांद का प्रकाश जाता रहेगा, तारे आकाश से गिर पड़ेंगे, आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी। तब देखिए कब, सवाल है कब, जवाब दीजिए तब।
तब मनुष्य के पुत्र का चिन्ह आकाश में दिखाई देगा और तब पृथ्वी के सब कुलों के लोग छाती पीटेंगे। आप सोचेंगे कि भाई प्रभु यीशु आ रहा तो छाती क्यों पीट रहे? भाई छाती क्यों नहीं पीटेंगे? क्योंकि इतने सालों से हम प्रचार कर रहे हैं कि मसीह का आगमन क्लेश के बाद होने वाला है, मसीह आने वाला है। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये विश्वास ही नहीं करते कि यीशु आने वाला है, विश्वास ही नहीं करते कि यीशु परमेश्वर है। तो जब वे देखेंगे भाई यीशु आ रहा है, परमेश्वर कोई और नहीं है, यीशु है, तब छाती नहीं पीटेंगे तो और क्या करेंगे? छाती पीटेंगे, वो वो चिल्लाएंगे, वो कहेंगे भाई जब प्रचार किया पास्टरों ने तो हमने विश्वास नहीं किया, लेकिन अब हमारी आंखें देख रही है। तो देखने के बाद वो रोएंगे, चिल्लाएंगे, तब फायदा नहीं होने वाला है। तो इसलिए अगर फायदा होना है तो विश्वास करना पड़ेगा कि यीशु मसीह दोबारा आने वाला है, वो भी कब? क्लेश के तुरंत बाद आने वाला है। तो ये यीशु मसीह ने कहा है। लेकिन अब देखिए ऐसे भी लोग जो चिल्लाने वाले नहीं है, वे लोग कौन है जो जो नहीं चिल्ला रहे हैं? देखिए उनके बारे में भी यहां पर साफ साफ लिख रखा है और मैं आपको पढ़ता हूं वो बातें। देखिए लिखा है कि मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्थ्य और ऐश्वर्य के साथ आकाश के बादलों पर आते देखेंगे और वो तुरही के बड़े शब्द के साथ अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा और वे आकाश के इस छोर से उस छोर तक चारों दिशा से अपने चुने हुए को इकट्ठा करेंगे। तो यीशु मसीह के चुने हुए, ध्यान दीजिए, उसके अपने चुने हुओं को, तो यीशु के द्वारा चुने हुए जो विश्वासी गण लोग हैं वे इकट्ठा किए जाएंगे चारों दिशाओं से, न सिर्फ इज़राइल से, न सिर्फ भारत से, बल्कि पृथ्वी के चारों दिशाओं से, कहीं भी जहां कहीं भी इंसान की बस्ती है, अंडरग्राउंड हो, समुद्र के अंदर हो, या जमीन में हो, या पहाड़ों पर हो, किसी भी जगह पर हो, मुझे कहना है उन तमाम जगहों से यीशु के चुने हुए लोगों को परमेश्वर के दूत जो है इकट्ठा करेंगे तुरही के बड़े आवाज के साथ में। ये रैप्चर है। और रैप्चर कब होगा? रैप्चर महाक्लेश के बाद होगा, यहां पर साफ लिख कर रखा। लेकिन कुछ बातें हैं जो मुझे आपको यहां पर साफ करना है। तो आप बोलोगे भाई ये जो घटना हो रही है ये घटना सिर्फ इजराइल में हो रही है। नहीं, इजराइल में नहीं हो रही है, ये घटना पृथ्वी के चारों दिशाओं में हो रहा है। तो पृथ्वी के चारों दिशाओं से यीशु के चुने हुए को इकट्ठा किया जा रहा है, ये यहां लिख कर रखा है। और देखिए तुरही के बड़े शब्द के साथ लिख कर रखा है। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिए, थोड़ा सा ब्रेन को यूज करना है। प्रभु ने हमको बुद्धिमान दिया। बहुत लोग कहते हैं कि बुद्धि का इस्तेमाल नहीं करो, आत्मा का इस्तेमाल करो। मेरे प्रियो, आत्मा बुद्धि जो है ना विरोधाभास में नहीं है। आत्मा जो कहता है बुद्धि आमीन बोलने पाए, इसलिए प्रभु ने बुद्धि आपको दिया है, वरना बुद्धि को उखाड़ के फेंक दो और आत्मा में भरे रहो, ये नहीं है इसका मतलब। आपकी बुद्धि आत्मा की बातों को हाँ बोले तभी हम आमीन बोलते हैं। मतलब क्या है, जो कहा है वो सही है, उसको बोलते हैं कन्फेशन। भाई आप कन्फेस कैसे करोगे?
आप उसको परखोगे, यकीन जानोगे, तभी तो कंफेस करोगे। तो इसलिए बुद्धि का इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है। बुद्धि और आत्मा विरोधाभासी नहीं है, बल्कि साथ में चलने पाए, तो ये बहुत जरूरी बात है। तो बुद्धि, देखिए बुद्धि की क्या बात मैं यहाँ, मैं आपसे कह रहा हूं, लॉजिक आपको यहां यूज करना है। यहां लिख कर रखा है तुरही के बड़े शब्द के साथ अपने दूतों को भेजेगा। तो एक बात तो साफ है कि पहले कुरिन्थियों की पत्री 15 अध्याय के 51 से अगर आप पढ़ोगे तो वहां पर पौलुस कहते हैं हम सब नहीं सोएंगे, ये भेद की बात है, बल्कि अंतिम तुरही फूंकते ही, पलक झपकते ही बदल जाएंगे। तो अंतिम तुरही फूंकते ही बदल जाएंगे, ये तो रैप्चर है, है कि नहीं? आप बोलो कि आमीन, ये रैप्चर है। ठीक है, अगर ये रैप्चर है तो वहां पर तुरही फूकी गई, वो तुरही पौलुस कहते हैं अंतिम तुरही है। तो अगर अंतिम तुरही क्लेश के पहले फूका गया है, क्योंकि आप ये कहते हो ना क्लेश के पहले यीशु मसीह आने वाले हैं, ठीक है, अगर यीशु क्लेश के पहले आने वाले हैं तो उसमें तो अंतिम तुरही फूक दिया गया है। तो अभी यहां जो यीशु मसीह कहते हैं क्लेश के बाद जब वो आने वाले तो अपने दूतों को, अपने दूतों को तुरही के बड़े शब्द के साथ भेज रहा है। क्यों भेज रहा है? ताकि वो इकट्ठा करे उसको चुने हुए लोगों को। तो बताइए मुझे, अगर क्लेश के पहले अंतिम तुरही फूंक दिया गया है तो क्लेश के बाद इस आगमन में कौन सी तुरही फूका जाएगा? भाई अंतिम के बाद तुरही की आवाज होगी कि नहीं होगी? वो भी बड़े शब्द के साथ लिख कर रखा है। तो इसलिए बाइबल के बाद जो है ना आपके विश्वास की जो मान्यता है उसको समर्थन नहीं कर रहा है। तो इसलिए बाइबल को माने या फिर प्रचारक की बात को माने, आप खुद डिसाइड करिए whom you will trust। आप भरोसा किस पर करेंगे? बाइबल यीशु मसीह की बात पर करेंगे या फिर आपके सो कॉल्ड प्रीचर पर भरोसा करेंगे? आप लौट करके आइए मेरे भाइयों मेरे बहनों, समय अभी भी है आपके लिए मन फिराने का। प्रभु के कलाम की ओर फिरिए, इंसानों की ओर नहीं। रथों पर भरोसा करना घोड़ों पर भरोसा करने से उत्तम है कि यहोवा पर भरोसा किया जाए। तो परमेश्वर पर आप भरोसा करिए। Praise God. तो एक और आयत मैं आपको यहां पर दूंगा और वो आयत जबरदस्त आयत है जिसने मुझे कंफ्यूज किया था इस बात को परखने के लिए कि वाकई में यीशु कब आने वाले, क्लेश के पहले आने वाले हैं या क्लेश के बाद आने वाले हैं। तो चलिए उस आयत को भी देख लेते हैं। और वो आयत है सेकंड थेसलोनिकियंस, यानी कि थेसलोनिकियों की दूसरी पत्री दूसरा अध्याय उसके पहले आयत से है। पढ़ते हैं उसको हम। यहां लिखा है, हे भाइयों, हम अपने प्रभु यीशु मसीह के आने और उसके पास अपने इकट्ठे होने के विषय में तुमसे विनती करते हैं। देखिए कौन सी बात है, मसीह के आने और उसके पास अपने इकट्ठे होने के विषय में। तो ये रैप्चर है, यानी कि जब यीशु मसीह आ रहा है तो हम उसके पास इकट्ठे होंगे, that's rapture. ठीक है, तो उस रैप्चर के विषय में विनती करते हैं कि किसी आत्मा, ध्यान दीजिए, किसी आत्मा या वचन या पत्री के द्वारा जो मानो हमारी ओर से हो, मतलब अपोस्टोलिक लग रहा हो, आपको लगता है कि कलीसिया की ओर से आ रहा है, तीन माध्यमों के द्वारा भरमाया जाएगा। पहला है किसी आत्मा के द्वारा, यानी कि लोग बोलेंगे हम आत्मा में प्रकाशन दे रहे हैं। देखिए वो बातों में सचेत हो जाइए, आत्मा की बात है, बाइबल की बात को नहीं काटेगा। दूसरा जो भरमाना है वो क्या है, वचन के माध्यम से टीवी में प्रचार किया जा रहा है, किताबें लिखी जा रही है, आर्टिकल छाप छापा जा रहा है, इन सब के माध्यम से भी भरमाया जाएगा।
और पत्री के द्वारा भी। देखिए ना कि लोग बोलेंगे कि हमें प्रकाशन मिला है और पत्री लिख रहे हैं। उस जमाने में, पौलुस के जमाने में लोग जो है ना सूडोफिकल यानी कि गलत नाम से किसी किसी प्रेरित का नाम ले लेंगे और उसके नाम से जो है खत को लिखते थे। क्यों? क्योंकि भरमाना है। और आज तो भाई बहुत ही ज्यादा मात्रा में इतने ज्यादा तंदूरी यहाँ पर सेका जा रहा है कि लोग उसको खाने में बड़े मस्त पड़े हुए हैं। तो इसलिए जो है मैं आपकी उस महान भोज में जो है दुविधा डाल रहा हूं, कबाब में हड्डी बन रहा हूं, और मुझे माफ करिएगा, लेकिन ये जरूरी है कबाब में हड्डी बनने, क्योंकि वो कबाब में जहर लगा हुआ है और मुझे आपको बचाना है। अमृत की नदी यहां बह रहा है और आप वहां विष का पान कर रहे हो। लौट करके आओ मेरे भाइयों, मेरे बहनों, नदी जो जीवन की है वो यहां बह रही है यीशु मसीह के पास में, उसमें से पानी को पीजिए और जिंदगी में उस मधुरता को पाइए जो यीशु मसीह की मधुरता है। Praise God, hallelujah. तो देखिए यहां पर यहां पर भरमाने की बात क्या है, तीन जगहों से भरमाया जाएगा, लेकिन अब आगे पौलुस जो है एटम बम फोड़ दे। पौलुस यहां कहते हैं कि यह समझकर कि प्रभु का दिन आ पहुंचा है, तुम्हारा मन अचानक अस्थिर ना हो जाए। प्रभु का दिन आ गया है भाई, ये सोच के अस्थिर ना हो जाओ। अब ये प्रभु का दिन क्या है? ये वो दिन है जिसमें कलीसिया का उद्धार होने वाला है, यानी कि ये वो समय जब यीशु मसीह आने वाला है, रैप्चर होने वाला है, उसको प्रभु का दिन बोलते हैं। तो प्रभु के दिन में क्या है, यीशु मसीह का आगमन और रैप्चर होगा, जिसके बारे में पौलुस पहले आयत में कह रहा है कि मसीह का आना और हमारा और उसके पास में इकट्ठा होना। तो उस दिन को बोला गया है प्रभु का दिन। तो वो दिन आ पहुंचा है, ये सोच करके तुम्हारा मन अचानक अस्थिर ना हो जाए और ना तुम घबराओ, किसी रीति से किसी के धोखे में ना आना। मतलब धोखा ही धोखा होने वाला इस, इस, इस बातों में। तभी तो दुनिया भर की इतने प्रचार लालटेन मेंटेन यहां पर खड़ा हो गया है और हम जैसे लोग जो है उसकी ओर भागते हुए जा रहे हैं। पौलुस कहते हैं रुको, धोखे में मत आओ, क्योंकि वह दिन ना आएगा। मतलब रैप्चर तब तक नहीं होगा। टू साइन, दो चिन्ह बताया गया है। पहला है कि विद्रोह होगा, दूसरा क्या है, मसीह विरोधी प्रकट होगा। किस दिन के पहले? प्रभु के दिन के पहले, रैप्चर के पहले। तो रैप्चर के पहले कौन आएगा? मसीह विरोधी आएगा, पौलुस कहते हैं। तो जब मैंने ये पढ़ा तो मेरी आंखें खुल गई। किस बात को देखने के लिए? बाइबल की बातों को देखने के लिए। तो बिल्कुल सटीक बात है यहाँ पर। और जब मैंने जब मैं इसको पढ़ रहा था तो मेरे कुछ लोगों ने मुझसे कहा कि अरे यीशु तो चोर की तरह आने वाला है, और चोर की तरह जो आने वाला है वो गुप्ती में तो आएगा, ऐसा कहा। तो मैं संकोच में आ गया, भाई सही बात है यार, चोर की तरह यीशु मसीह आएगा तो गुप्त में आने वाला है। लेकिन तब मुझे मालूम पड़ा यार कि यीशु मसीह जो है चोर की तरह, चोर की तरह आ रहा है, चोर नहीं आ रहा है। चोर आना और चोर की तरह आने में फर्क होता है। तो कुछ सिमिलैरिटीज है जो वहां पर दिखाई पड़ेगा। तो क्या है वो सिमिलैरिटीज? वो ये है कि यीशु मसीह आ रहा है, ये मालूम नहीं पड़ेगा।
मतलब यीशु मसीह आ रहा है ये आपको मालूम नहीं पड़ेगा, आपको तैयार होने की जरूरत है। तो वो इंसान की तैयारी को दिखाया गया है कि आपको तैयार रहना है कि यीशु मसीह कब आने वाला है। लेकिन इस चोर की बात के ऊपर जो है बाइबल में एक आयत है जिसने मेरी आंखें फिर खोल दिया। वो कौन सी आयत है? वो आयत है, मैं पढ़ाऊंगा आपको, मैं प्रकाशित वाक्य की पुस्तक सोलहवां अध्याय, सोलहवां अध्याय उसके बारहवें आयत से पूरा पढ़िएगा, ठीक है, जाइएगा मत, सुन के जाइएगा। छठवें स्वर्गदूत ने अपना कटोरा महानदी फरात पर उंडेल दिया और उसका पानी सूख गया कि पूर्व दिशा के राजाओं के लिए मार्ग तैयार हो जाए। और मैंने उस अजगर के मुंह से और उस पशु के मुंह से और उस झूठे भविष्यवक्ता के मुंह से तीन अशुद्ध आत्माओं को मेंढक के रूप में निकलते देखा। ये चिन्ह दिखाने वाली दुष्ट आत्माएं हैं जो सारे संसार के राजाओं के पास निकलकर इसलिए जाती है कि उन्हें सर्वशक्तिमान परमेश्वर के उस बड़े दिन की लड़ाई के लिए इकट्ठा करे। देख, मैं चोर के समान आता हूं। पंद्रहवां आयत, देख मैं चोर के समान आता हूं, धन्य वह है जो जागता रहता है और अपने वस्त्र की सावधानी करता है कि नंगा ना फिरे और लोग उसका नंगापन ना देखे। देख मैं चोर के समान आता हूं। कब कहा यीशु ने यह बात? क्लेश के पहले यीशु आ रहा है, ये कहा यहां पर ना। यीशु यहां ये कहते हैं छठवें स्वर्गदूत ने कटोरे को फरात नदी पर उंडेल दिया, है कि नहीं? बिल्कुल साफ लिखा हुआ है यहां पर। और उस अजगर के मुख से, मसीह विरोधी के मुख से और झूठे नबी के मुख से तीन अशुद्ध आत्मा निकली मेंढक के रूप में। अब इन सारी बातों की व्याख्या करने का समय नहीं है, क्योंकि ये जो प्रकाशित वाक्य है ना, ये होलोग्राफिकल आत्मिक इमेज है जिसको डिकोड करके समझने की जरूरत है। तो वो मैं आपको बताऊंगा बाद में, लेकिन अभी जो मुद्दा हमारा है उसमें हम देखते हैं। तो छठवीं कटोरे को उंडेला गया, उसके बाद यहां यीशु कहते हैं देख मैं चोर के समान आ रहा हूं। तो बताइए मुझे यीशु कितनी बार चोर की तरह आने वाला? अगर क्लेश के पहले वो आगमन चोर की तरह है तो क्लेश के बाद जो आगमन है क्या वो भी होगा चोर की तरह? तो कितने आगमन है भाई? एक ही आगमन है और वो आगमन चोर की तरह है, तो क्लेश के बाद ही होने वाला है, क्लेश के पहले नहीं होने वाला है। आप कहाँ पर हो मेरे भाइयों, मेरे बहनों? लौट करके आओ, अपनी आंखें खोलो और बाइबल को पढ़ो, ठीक है, और यकीन जानिए कि आप बेहद अच्छे हो। आप प्रभु ने आपको प्रेम किया है, प्रभु ने आपको बुलाहट दिया है, और यही तो कारण है कि आज आप ये वीडियो सुन रहे हो जो आपको सही रास्ते पर लेकर के आता है। यकीन जानिए परमेश्वर के हाथों में अंतिम उपाय हमेशा होता है। पांच रोटी और दो मछली एक बच्चे के हाथ में था, लोग भूखे थे, कहाँ से रोटी आएगी सवाल था, लेकिन किसी एक के पास था और इसी को यीशु ने इस्तेमाल किया।
तो आज इस अंतिम दिनों में प्रभु के सही कलाम को बताने के लिए परमेश्वर ने कई जगहों पर अपने सेवकों को तैयार रखा है। वो बहुत कम होंगे, पांच रोटी के समान होंगे, लेकिन यकीन जानिए जब मौका आएगा ना तो ये पांच जो है ना, पांच हजार से भी ज्यादा, पांच लाख से भी ज्यादा लोगों के पेट को भरेंगे, आत्मिक कलाम को बताएंगे, सिखाएंगे। और वही आज मैं यहां पर कर रहा हूं, आपकी सेवा कर रहा हूं। तो ऑफर खुला हुआ है सात दिन के लिए। क्या आपके पास कोई भी एक आयत है जो ये कहता हो कि मसीह का आगमन महाक्लेश के पहले होने वाला है? स्पष्ट शब्दों में आपको देना है, व्याख्या नहीं करना आपको, स्पष्ट शब्दों में आपको समझाना है, बताना है, बताना है, आयत को बताना, आप, आपकी व्याख्या नहीं, आयत को दिखाना है स्पष्ट। वो ये लिखा होने पाए कि यीशु मसीह का आगमन महाक्लेश के पहले सीक्रेट में होने वाला है। ऐसा आयत है कहीं पर भी? अगर है तो निकालिए। प्रभु आपको आशीष करे। मैं इंतजार करूंगा आपकी आयत के लिए। सात दिन आपके पास है, तो बीच में मैं वीडियो बनाऊंगा जरूर, लेकिन अब आयत के बारे में सात दिन के बाद में हम बात करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। प्रभु आपको आशीष करे। सबको जय मसीह की।